कूदे जो पीएससी में होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन। अरे काबर ले थसरे टेंशन। जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। आज हम एक नया टॉपिक अम्ल एवं क्षार को समझेंगे, क्या होता है अम्ल और इसके प्रकार, साथ में ही हम क्षार को भी देखते चलेंगे। अगर हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपका जो एसिड और बेस से है, यहाँ से सवाल अक्सर देखने को मिलते हैं। इसके पहले पदार्थ, पदार्थ से भी हमने देखा था कि सवाल अक्सर देखने को मिलते हैं। याद रखिएगा, जैसे ही आपका टॉपिक क्लियर होगा हम लोग क्या करेंगे, एक रिवीजन टेस्ट लगाएंगे, एक मॉक टेस्ट भी हम लगा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे अम्ल की, जिसे हम क्या कहते हैं, एसिड कर, एसिड कहते हैं। तो ये क्या है, ये एक ऐसा रासायनिक यौगिक है जो जल में घुलकर क्या देता है, हाइड्रोजन आयन देता है। ये इसकी क्या है, पहचान है। ये तो हो गई इसकी बात, ठीक है। अगर हम इसके स्वाद की बात करें तो याद रखिएगा, अम्ल जो होते हैं वो स्वाद में हमेशा क्या होते हैं, खट्टे होते हैं और ये खुरदुरे होते हैं। साथ ही अगर इनके सामने क्या रख दिया जाए, इनके सामने अगर नीला लिटमस पेपर रख दिया जाए, मान लेते हैं ये हमारा क्या है, नीला लिटमस पेपर है, इसको हम कलर कर लेते हैं, ये हमारा नीला लिटमस पेपर है। तो ये अम्ल क्या करता है, नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे अम्ल की विशेषता है। तो पहली विशेषता हमने क्या देखा, पहला गुण हमने क्या देखा कि अम्ल जो होता है वो एक रासायनिक यौगिक होता है जो जल में घुलकर घुलकर हाइड्रोजन आयन देता है। साथ ही ये स्वाद में खट्टा होता है और खुरदुरा होता है। ये क्या करता है, ये नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है और इसका जो पीएच मान होता है, याद रखिएगा पीएच स्केल से हम इसको मापते हैं, तो पीएच इसका जो मान होता है वो हमेशा 7.0 से कम होता है। किसका, आपका अम्ल का। तो ये हो गई किसकी बात, अम्ल की बात हो गई।
और अगर देखें हम एक नया पॉइंट समझें अम्ल का, तो आधुनिक परिभाषा के हिसाब से, किसके परिभाषा के हिसाब से, अभी जो वर्तमान डेफिनेशन है उसमें क्या बताया गया है, उसमें ये बताया गया है कि जो अम्ल होता है वो एक ऐसा रासायनिक यौगिक है जो क्षार को हाइड्रोजन आयन देता है। ये कौन है आपका? क्षार है। तो अम्ल क्या करेगा, इसको हाइड्रोजन आयन देगा, ठीक है। तो ये क्या है, अम्ल की विशेषता है। सल्फ्यूरिक अम्ल H2SO4, सल्फ्यूरिक अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है, H2SO4। और एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल आदि इसके क्या है, उदाहरण है। एसिटिक अम्ल का फॉर्मूला क्या होता है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ये आपका एक छोटा सा होमवर्क है। सल्फ्यूरिक अम्ल का मैंने बता दिया। आगे बढ़ेंगे, यह तीनों प्रकार की अवस्थाओं में पाए जा सकते हैं, अर्थात ये ठोस, द्रव और गैस भी हो सकते हैं। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? यहाँ पर अम्ल की बात हो रही है। जिन पदार्थों में अम्ल के गुण होते हैं वे पदार्थ अम्लीय कहलाते हैं। लास्ट में मैं इसका फॉर्मूला भी आप लोगों को बताऊंगी, पर भी से आप लोग अपने तरफ से इसका फॉर्मूला बताइएगा, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी केमिस्ट्री में ये सब चीजें पढ़ चुके हैं, बचपन में भी आपने पढ़ा था, तो ये बेसिक चीजें हैं। चलिए एक बार फिर रिवीजन कर लेते हैं हम लोग। प्रकार देखने से पहले एक बार हम लोग फिर देखेंगे अम्ल क्या होता है, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या देखा, सबसे पहले हम एसिड देख रहे थे, ठीक है। एसिड में हमने देखा कि जो अम्ल होता है, एसिड होता है, वो सबसे पहले क्या होता है, ये हाइड्रोजन आयन देता है। किसमें घुलकर, जल में घुलकर। दूसरा हमने क्या देखा था कि ये खुरदुरा होता है, खुरदुरा होता है और क्या करता है, ये नीले लिटमस पेपर को क्या करता है, लाल करता है। नीले लिटमस पेपर को ये क्या करता है, लाल में बदल देता है। साथ ही हमने ये भी देखा कि इसका जो पीएच मान होता है वो 7.0 से हमेशा कम रहेगा। याद रखिएगा, कोई भी अम्ल हो उसका पीएच मान क्या होगा, सात से हमेशा कम देखने को मिलेगा। फिर हमने क्या देखा, हमने देखा कि आधुनिक अगर हम परिभाषा की बात करें तो उसमें कहा गया है कि आधुनिक परिभाषा के अनुसार जो अम्ल होता है वो क्षार को क्या देता है, हाइड्रोजन आयन देता है। इसका हमने एग्जाम्पल भी देखा, सल्फ्यूरिक अम्ल और एसिटिक अम्ल। तो ये क्या हुआ, आपका अम्ल हुआ। तो हमने ये सारी चीजों को समझा। अब आगे बढ़ेंगे, कुछ पॉइंट तो नहीं छूट रहा है। हमने ये भी देखा कि नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, ठीक, ये पॉइंट रह गया। ये स्वाद में क्या होते हैं, खट्टे होते हैं। याद रखिएगा, अम्ल जो होते हैं वो स्वाद में हमेशा खट्टे होते हैं। और क्या होते हैं, ये तीनों प्रकार की अवस्थाओं में पाए जा सकते हैं, जैसे ठोस, द्रव और गैस। पिछली कक्षा में हम देख रहे थे कि जो पदार्थ की अवस्था होती है वो तीन रूपों में देखने को मिलती है, द्रव, ठोस और गैस। ये भी इंपॉर्टेंट है, देखते चलेंगे और नोट्स भी बनाते चलेंगे। जो कभी नहीं पढ़े हैं उनको भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और कभी-कभी होता ये है कि हम जो चीज़ पढ़े रहते हैं उन्हें अक्सर भूल जाते हैं, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। हम दोबारा पढ़ेंगे, हम जीरो से बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं, बिल्कुल ये बेसिक आप लोगों का टॉपिक होगा। और CTET हो, चाहे आपका शिक्षक पात्रता परीक्षा हो, या आप किसी भी स्टेट का हो, या हम कह सकते हैं अभी छत्तीसगढ़ में भी जो एग्जाम निकलने वाला है शिक्षक भर्ती परीक्षा, उन सभी में ये काम आएगा। इवन आपके साइंस के भी जो टॉपिक होते हैं ना, उसमें भी ये सभी चीजें कवर होंगी। चलिए अब हम बात करें टाइप्स ऑफ एसिड की। अम्ल के प्रकार की हम बात करें तो अम्ल के कई प्रकार हैं, जैसे तनु अम्ल, हाइड्रो अम्ल, ऑक्सी अम्ल, सांद्र अम्ल, कार्बनिक अम्ल, प्रबल अम्ल, दुर्बल अम्ल और अकार्बनिक अम्ल। अब देखिए अम्ल की अगर हम बात करते हैं ना, तो ये किन आधारों पर वर्गीकृत किया गया है ये तो हमें नहीं पता, लेकिन अब हम क्या करेंगे, ये प्रकार हम समझेंगे कि किन आधारों पर अम्लों को इतने सारे प्रकारों में बांटा गया है। सबसे पहले स्रोतों के आधार पर अम्ल के प्रकार। सबसे पहला प्रकार क्या है आपका? स्रोतों के आधार पर अम्लों के प्रकार। समझेंगे कि हमें जिस स्रोत से, इसका मतलब क्या है, स्रोत के आधार पर अम्लों के प्रकार का मतलब क्या है कि हमें जिस स्रोत से अम्ल प्राप्त होते हैं, तो मुख्य रूप से हमें दो स्रोतों में प्राप्त होता है, एक तो जीव जंतुओं से प्राप्त होता है, एक तो आपके खनिज लवणों से हमें प्राप्त होता है। खनिज जो मिनरल्स होते हैं ना, उनसे भी हमें क्या मिलता है, अम्ल मिलता है। तो हम क्या करेंगे, इन्हें पढ़ने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम बात करें तो कार्बनिक अम्ल। कार्बनिक अम्ल इसे हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनिक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑर्गेनिक एसिड कहते हैं। इसे ऑर्गेनिक एसिड क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो होता है ये हमें ऑर्गेनिक चीजों से प्राप्त होता है। जैसे मान लेते हैं हम कि आपके जो जीव जंतुओं के जो अवशेष होते हैं ना, इनसे ये अम्ल प्राप्त होता है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, कार्बनिक अम्ल कहते हैं या ऑर्गेनिक एसिड कहते हैं। ऐसे अम्ल जो जीवों से अर्थात पौधों और जानवरों से प्राप्त होते हैं कार्बनिक अम्ल कहलाते हैं। नाम से ही स्पष्ट होता है कि इसमें कार्बन उपस्थित होगा। जैसे आप किसी चीज को जलाइएगा, आप किसी पौधे को जलाते हैं, या आप देखते होंगे कि आप अक्सर अगर शमशान घाट गए होंगे, लड़कियों को वहाँ परमिशन नहीं होता, पर लड़कियाँ भी कभी-कभी चली जाती हैं। तो आप अगर स्किन को वहाँ जाने की जरूरत नहीं, इतना दूर जाना ही नहीं है। अगर आप देखेंगे अगर स्किन कोई जलता है, किसी जीव को हम जलाते हैं या किसी पौधे को, तो काला काला धुआँ निकलता है, तो वो क्या होता है, आपका कार्बन होता है। एग्जैक्टली यहाँ पर यही बात हो रही है। उदाहरण साइटिक एसिड और एसिटिक एसिड। याद रखिएगा आपका ना एग्जामिनर क्या करेगा, अब लेवल चूंकि बढ़ा चुका है तो अब वो क्या करेंगे, आपको फॉर्मूला दे देंगे और बताएं, पूछेंगे कि बताइए ये किस अम्ल का प्रकार है या किस एसिड का टाइप है। तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। साइटिक एसिड और जो एसिटिक एसिड है वो किसके प्रकार है, ये आपके कार्बनिक अम्ल के प्रकार हैं। क्लियर हुआ? अब हम बढ़ेंगे आगे। चलिए दूसरा प्रकार देखते हैं, कार्बनिक अम्ल। कार्बनिक अम्ल की हम बात करें, अकार्बनिक अम्ल। सबसे पहला अम्ल हमने क्या देखा, कार्बनिक अम्ल, तो हमने समझा कि स्रोतों के आधार पर जो अम्ल होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो कार्बनिक अम्ल जिसे जीव जंतुओं से प्राप्त किया जाता है और दूसरा है आपका अकार्बनिक अम्ल। अकार्बनिक अम्ल का मतलब क्या है? अकार्बनिक अम्ल का मतलब है कि इसमें कार्बन उपस्थित नहीं होगा और ये जीव जंतुओं से भी प्राप्त नहीं किया जाता है, इसे खनिजों से प्राप्त किया जाता है, इसीलिए इसे खनिज अम्ल भी कहते हैं। याद रखिएगा, सवाल बनता है कि खनिज अम्ल के नाम से किस अम्ल को जाना जाता है, तो याद रखिएगा खनिज अम्ल के नाम से अकार्बनिक अम्ल को जाना जाता है। कुछ पॉइंट्स के द्वारा हम समझने का प्रयास करेंगे। ऐसे अम्ल को खनिज पदार्थों से प्राप्त किया जाता है। खनिज पदार्थ मीन आपके जो मिनरल्स होते हैं उनसे प्राप्त किया जाता है। साथ ही नाम के अनुसार इसमें कार्बन उपस्थित नहीं होता है। अकार्बनिक मतलब इसमें कार्बन उपस्थित नहीं है। खनिज पदार्थों से प्राप्त किए जाने के कारण इनको खनिज अम्ल भी कहते हैं। तो ये एक ऐसा अम्ल है जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम खनिज अम्ल कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसे खनिज से प्राप्त किया जाता है। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो नाइट्रिक अम्ल HNO3, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl, सल्फ्यूरिक अम्ल H2SO4 और बोरिक एसिड H3BO3। अब इन फॉर्मूला को ना आपको ध्यान रखना है क्योंकि साइंस में तो आपका इंपॉर्टेंट होगा ही होगा, लेकिन अगर आपसे एग्जामिनर सवाल पूछते हैं ना तो ये आप लोगों को बन जाना चाहिए। चलिए, तो क्या देख रहे थे हम? ये देख रहे थे कि ये जो फॉर्मूला है ये एग्जामिनर पूछता है। और अब बार बार मैं आप लोगों से ये बात कहती हूँ कि अब लेवल हाई हो चुका है, अब आप लोगों को लेवल बढ़ाना होगा। एग्जामिनर आपके सिलेबस के अंदर से ही सवाल करता है, बस अंतर ये है कि वो थोड़ा और ज़्यादा डीप में जाके सवाल करता है और ज़्यादा उसको क्या करता है, हम कह सकते हैं ब्रॉड करके सवाल करता है। पहले क्या होता था, एक लिमिट होती थी कि हाँ यहाँ से आपका सवाल करेगा, पर वो सिलेबस को लिमिट में करके आपके जो क्वेश्चन है उसको अनलिमिटेड कर दिया है। मतलब आपका जो दायरा है क्वेश्चन का उनको वो क्या कर दिए हैं, बढ़ा चुके हैं। तो ये क्या हो गया हमारा कार्बनिक और अकार्बनिक अम्ल। तो हमने अभी क्या देखा, हमने देखा कि स्रोतों के आधार पर, स्रोतों के आधार पर अम्ल कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। सबसे पहला हमने देखा कार्बनिक अम्ल, कार्बनिक अम्ल जिसे हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनिक एसिड कहते हैं। और दूसरा हमने क्या देखा, दूसरा हमने देखा अकार्बनिक अम्ल, अकार्बनिक अम्ल। तो हमने ये समझा कि कार्बनिक अम्ल क्या होता है। कार्बनिक अम्ल जो होता है वो जीव जंतुओं से प्राप्त किया जाता है। किससे प्राप्त किया जाता है? आपके जीव जंतुओं से प्राप्त किया जाता है। जबकि आपका जो अकार्बनिक अम्ल है वो किससे प्राप्त किया जाता है, वो खनिजों से प्राप्त किया जाता है। आपके खनिजों से प्राप्त किया जाता है, मिनरल से प्राप्त किया जाता है, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, खनिज अम्ल भी कहते हैं। अब आगे बढ़ेंगे हम।
अब बात करेंगे हम सांद्रता के आधार पर। सांद्रता के आधार पर भी अम्लों को बांटा गया है। आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखा कि अम्ल के कई प्रकार हैं, जिसमें से एक स्रोतों के आधार पर हो गया और दूसरा हम समझेंगे सांद्रता के आधार पर। तो सांद्रता के आधार पर हम अम्लों की बात करें तो सांद्रता के आधार पर अम्ल भी क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक तो सांद्र अम्ल और दूसरा क्या होता है आपका, दूसरा होता है आपका तनु अम्ल। तो एक बार समझेंगे कि सांद्र अम्ल और तनु अम्ल क्या होता है। अगर हम सांद्र अम्ल की बात करें तो सांद्र अम्ल क्या होता है, शुद्ध अम्ल होता है। शुद्ध अम्ल क्यों होता है, अब देख लीजिए, आपके पास कोई बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है, बॉक्स कह सकते हैं आप, कोई बाल्टी है, इसको हम मान लेते हैं ये आपका क्या है, एक बाल्टी है। इस बाल्टी में अम्ल और पानी दोनों है, ठीक है। ये मान लेते हैं ये जो रेड कलर का है ये आपका, ये है आपका अम्ल, ठीक, ये अम्ल हो गया। पानी मान लेते हैं हम इसको नीले रंग का, ये। तो अब आप देखिए इस बाल्टी में अम्ल की मात्रा अधिक है, जबकि पानी की जो मात्रा, ये जो नीला नीला आपको दिख रहा है, पानी की मात्रा कम है। तो ऐसा घोल या कह सकते हैं ऐसी चीज जिसमें अम्ल की मात्रा अधिक हो और पानी की मात्रा कम हो, उसे हम सांद्र अम्ल कहते हैं। साथ ही इसे हम शुद्ध अम्ल कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें पानी से ज्यादा अम्ल होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, सांद्र अम्ल कहते हैं। अब देखेंगे थ्योरी। सांद्र अम्ल, शुद्ध अम्ल सांद्र अम्ल कहलाता है। याद रखिएगा, शुद्ध अम्ल किसे कहते हैं? तो शुद्ध अम्ल आपके सांद्र अम्ल को कहते हैं। खनिज अम्ल किसे कहते हैं? तो खनिज अम्ल अकार्बनिक अम्ल को कहते हैं। ये पहला पॉइंट हो गया। सामान्य शब्दों में कहा जाए तो जब किसी अम्ल और जल के घोल में जल की अपेक्षा, यहाँ पर पॉइंट को नोट करेंगे, तो जब किसी अम्ल और जल के घोल में जल की अपेक्षा अम्ल की मात्रा अधिक हो तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम सांद्र अम्ल कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, इसका क्या है आपका एग्जाम्पल है। अब दूसरा हम प्रकार देखेंगे आपका तनु अम्ल का। ये क्या है आपका? तनु अम्ल है। तनु अम्ल में क्या होता है? अम्ल में जब अधिक मात्रा में पानी मिला दिया जाए, हमने क्या लिया था, एक बाल्टी लिया था, ये आपका बाल्टी था, जब इसमें क्या था आपका, ये मान लेते हैं ये अम्ल है। अब हम इसमें क्या कर दिए, पानी की मात्रा को अधिक मिला देंगे, पानी को हम पूरा भर देते हैं। जब घोल में आपका क्या होगा, ये जो नीले रंग का है ये क्या है आपका, ये आपका पानी है, और ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है आपका अम्ल है। तो बताइए इसमें अम्ल और पानी में किसकी मात्रा ज्यादा है? स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि इसमें पानी की मात्रा ज्यादा है, तो ये कौन सा अम्ल होगा? तो ये आपका तनु अम्ल होगा। क्लियर हुआ? इसका उदाहरण क्या है? तनु सल्फ्यूरिक अम्ल।
अब ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर अम्लों के प्रकार, एक बार फिर हम रिवीजन करेंगे ताकि हमें चीजें याद होती जाए। सबसे पहले हमने देखा कि स्रोतों के आधार पर अम्लों के प्रकार, तो स्रोतों के आधार पर हमने देखा कि अम्ल दो प्रकार के थे। सबसे पहला आपका अकार्बनिक अम्ल और दूसरा अकार्बनिक अम्ल। फिर हमने दूसरा क्या देखा, फिर दूसरा हमने देखा कि सांद्रता के आधार पर अम्ल के प्रकार। तो सांद्रता के आधार पर भी अम्ल कितने प्रकार के हैं, दो प्रकार के हमने देखा। सबसे पहले सांद्रता अम्ल में हमने देखा कि सांद्र अम्ल, ये सांद्र अम्ल क्या होता है, प्योर एसिड होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें अम्ल की मात्रा अधिक होती है। फिर हमने दूसरा क्या देखा, फिर दूसरा हमने देखा तनु अम्ल। तनु अम्ल में क्या होता है, पानी की मात्रा अधिक होती है। ये हो गया आपका सांद्र और ये हो गया तनु। पढ़ाई के साथ रिवीजन जितना ज्यादा आप लोग करेंगे, हम होता है हम लोग साल भर चाहे कितनी भी पढ़ाई करें, अगर हम उसका रिवीजन नहीं कर रहे हैं तो पूरा मेहनत बर्बाद हो जाता है। इसलिए जैसे ही आप एक टॉपिक पढ़ रहे हैं फट से उसका रिवीजन भी करना जरूरी है। तो स्रोतों के आधार पर अम्ल हो गया और सांद्रता के आधार पर। तो हमने अभी अम्लों के प्रकार में टोटल चार प्रकार के अम्ल देखे, और अगर हम आधार देखें तो आधार हमने दो देखा, स्रोतों के आधार पर और सांद्रता के आधार पर। क्लियर हुआ? अब हम आगे बढ़ेंगे। चलिए, जो आपका तीसरा आधार है, तीसरा आधार है आपका ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर। याद रखिएगा, ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर भी जो अम्ल होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा? तो सबसे पहला होता है हाइड्रो अम्ल। अब हाइड्रो अम्ल और दूसरा है आपका ऑक्सी अम्ल। हाइड्रो अम्ल और ऑक्सी अम्ल, अब दोनों में अंतर क्या है, दोनों में अंतर समझेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर, तो सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने देखा हाइड्रो अम्ल। तो हाइड्रो अम्ल क्या होता है? हाइड्रो अम्ल वो अम्ल होता है जिसमें जो आपका ऑक्सीजन होता है ना, ऑक्सीजन ये क्या होता है, उपस्थित नहीं होता है। जबकि ऑक्सी अम्ल, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, ऑक्सी अम्ल, ठीक है, इसमें क्या होगा, इसमें आपका ऑक्सीजन उपस्थित होगा। ये क्या है, मेन डिफरेंस है दोनों में, याद रखिएगा। हाइड्रो जो अम्ल होगा उसमें ऑक्सीजन को छोड़कर बाकी चीजें उपस्थित होंगी, और आपका जो ऑक्सी अम्ल है इसमें ऑक्सीजन तो उपस्थित होगा ही, बाकी भी चीजें उपस्थित होंगी। बस अंतर यह है कि हाइड्रो अम्ल में आपका ऑक्सीजन उपस्थित नहीं होगा।
चलिए समझेंगे, यहाँ पॉइंट्स देखेंगे। हाइड्रो अम्ल ये वे अम्ल होते हैं जिसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, परंतु इसके अलावा हाइड्रोजन के साथ साथ अन्य अधात्विक तत्व उपस्थित होते हैं, जैसे कि हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल। हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल एच एफ, इसमें क्या है, हाइड्रोजन और फ्लोरीन है। दूसरा है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसमें क्या है आपका, हाइड्रोजन है और क्लोरीन है। फिर है आपका हाइड्रोब्रोमिक अम्ल, इसमें हाइड्रोजन है और आपका ब्रोमीन है। ठीक है, तो यही है। इसमें क्या कहीं पर आपको ऑक्सीजन उपस्थित दिख रहा है? नहीं, इसमें ऑक्सीजन नहीं है। आपको हाइड्रोजन के साथ इसमें आयोडीन देखने को मिल रहा है, फ्लोरीन देखने को मिल रहा है, ब्रोमीन देखने को मिल रहा है, किंतु इसमें ऑक्सीजन नहीं है। यही कारण है कि इसे हम क्या कहते हैं, यही कारण है इसे हम हाइड्रो अम्ल कहते हैं। अब नेक्स्ट अम्ल हम देख रहे थे, कौन सा अम्ल? दूसरा अम्ल हम देख रहे थे ऑक्सी अम्ल। ऑक्सी अम्ल क्या होता है? तो इस प्रकार के अम्ल में ऑक्सीजन उपस्थित होता है, साथ ही हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ कोई अन्य तत्व भी उपस्थित होते हैं, ऑक्सी अम्ल कहलाता है। उदाहरण के लिए फास्फोरस, क्लोरस अम्ल, नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल। ठीक, तो ये क्या हो गए आपके, ये हो गए हमारे ऑक्सी अम्ल। चलिए अब हम बात करेंगे प्रबलता के आधार पर अम्ल। अब हमने इसके पहले क्या देखा, इसके पहले हमने देखा सांद्रता के आधार पर अम्ल दो प्रकार के होते हैं, स्रोतों के आधार पर अम्ल दो प्रकार के होते हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर अम्ल दो प्रकार के होते हैं। अब जो हम टाइप देख रहे हैं वो किस आधार पर है, ये जो चौथा आधार है ये आपके प्रबलता के आधार पर अम्ल है, मतलब कौन सा अम्ल प्रबल है और कौन सा नहीं है। समझेंगे, याद रखिएगा जो ज्यादा आयनित हो जाएंगे, जिसमें आयन्स ज्यादा होंगे वो क्या होंगे, बहुत प्रबल अम्ल होंगे, और जो जिसमें आयन नहीं होगा, जो जल्दी आयन आयनित नहीं होंगे वो क्या कहलाएंगे आपके, वो प्रबल अम्ल नहीं कहलाएंगे। तो ये क्या हो गया हमारे प्रबल का डेफिनेशन। अब समझेंगे प्रबल अम्ल। प्रबल अम्ल क्या कहलाता है, ऐसा अम्ल जो जल में घुलने पर पूरी तरीके से क्या हो जाते हैं, आयनित हो जाते हैं, प्रबल अम्ल कहलाते हैं, जैसे हाइड्रोजन क्लोराइड एसिड। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ना आपको ऐसे ही एक दो नंबर ऐसे ही छूटता है और यहीं से सवाल आपके बनते हैं। दूसरा प्रकार देखेंगे, दूसरा प्रकार है आपका दुर्बल अम्ल। दुर्बल है, नाम से ही पता चल रहा है दुर्बल, तो दुर्बल में क्या होगा, ये जल्दी आयनित नहीं होंगे। तो ये क्या है, इसकी एक विशेषता है। यह ऐसे अम्ल होते हैं जो जलीय विलयन में आंशिक रूप से आयनित होते हैं, थोड़े से आयनित होते हैं, ज्यादा नहीं होते हैं, दुर्बल अम्ल कहलाते हैं। ऐसे अम्ल आमतौर पर खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं, जैसे साइट्रिक अम्ल और एसिटिक अम्ल।
अब बात आता है साइट्रिक अम्ल और एसिटिक अम्ल, ये किसमें पाया जाता है, तो ये टॉपिक भी हम समझने का प्रयास करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके जो एसिड से सवाल आते हैं, पूछा जाता है, आप बताइए चींटी में कौन सा अम्ल पाया जाता है, बताइए इमली में कौन सा अम्ल होता है, दूध में कौन सा अम्ल होता है, तो यहाँ से डायरेक्ट आपके सवाल बनते हैं। तो इन सबको भी ध्यान में रखना है। समझेंगे हम अम्ल के बारे में। अम्ल एवं उनसे संबंधित पदार्थ, आखिर आ ही गया, हम इसी की बात कर रहे थे। अगर हम अम्ल एवं उससे संबंधित पदार्थ की बात करें तो सबसे पहला क्या है आपका, सबसे पहला है साइट्रिक अम्ल। साइट्रिक अम्ल किसमें पाया जाता है, यहाँ से सवाल आपको देखने को मिलेंगे। तो याद रखिएगा जो साइट्रिक अम्ल है वो नींबू, संतरा, मौसमी फल, खट्टे जो फल होते हैं उसमें क्या पाया जाता है, उसमें साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। दूसरा है आपका एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल की हम बात करें तो एसिटिक अम्ल जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, तो एसिटिक अम्ल आपके सिरका में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है, सिरका में। और लैक्टिक अम्ल, यहाँ से भी सवाल ऑलरेडी बन चुके हैं। लैक्टिक अम्ल जो है वो खट्टे दूध और दही में पाए जाते हैं, याद रखना है। लैक्टिक अम्ल की बात है तो लैक्टिक अम्ल दूध से संबंधित पदार्थों में पाया जाएगा। क्लियर हुआ। अब देखते हैं कुछ और भी पदार्थ। फार्मिक अम्ल किसमें पाया जाता है, यहाँ से भी सवाल ऑलरेडी बन चुके हैं। फॉर्मिक अम्ल आपके लाल चींटी के डंक में पाया जाता है। कार्बनिक अम्ल, कार्बनिक अम्ल किसमें पाया जाता है, कोल्ड ड्रिंक्स। अच्छा, कार्बनिक अम्ल आया तो हमने क्या देखा था कार्बनिक अम्ल के बारे में कि ये जीव जंतुओं में पाया जाता है। दूसरा है टार्टरिक अम्ल। टार्टरिक अम्ल में क्या होता है, इमली, कच्चा अंगूर। ये टार्टरिक अम्ल किसमें मौजूद होता है, आपके इमली और कच्चा अंगूर। अगर आप बहुत सारा एग्जाम पेपर उठाकर देखेंगे तो यहाँ से सवाल देखने को आपको जरूर मिलेंगे। तीसरा है, चौथा है आपका ऑक्जेलिक अम्ल। ऑक्जेलिक अम्ल हमेशा आपको टमाटर में देखने को मिलेगा। टमाटर में ये अम्ल क्या होता है, उपस्थित होता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, ऑक्जेलिक अम्ल कहते हैं। अगला है मेलेइक अम्ल, ये सेब में पाया जाता है। यूरिक अम्ल नाम से ही जान रहे हैं आप लोग, यूरिन, तो यूरिन में आपका क्या रहता है, यूरिन में यूरिक अम्ल पाया जाता है। क्लियर हुआ। अगला टॉपिक है आपका एसिड रेन, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमने आज की जो कक्षा में पढ़ा एक बार हम उसका रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले हम अम्ल देख रहे थे, ठीक, फिर हमने क्या देखा, अम्ल का प्रकार देखा, किन आधारों पर, तो टोटल आपका जो है वो चार आधारों पर, चार आधारों पर अम्लों को बांटा गया था। सबसे पहले हमने देखा, आप लोगों को याद हो जाना चाहिए यहीं पर, कोई दिक्कत नहीं है। सांद्रता के आधार पर, स्रोतों के आधार पर, सांद्रता के आधार पर अम्ल दो प्रकार के थे, कौन कौन सा, सांद्र अम्ल और तनु अम्ल। स्रोतों के आधार पर आपके कौन से अम्ल थे, दो अम्ल थे, कार्बनिक अम्ल और अकार्बनिक अम्ल। हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की उपस्थिति के आधार पर कितने अम्ल थे, दो प्रकार थे, एक तो हाइड्रिक अम्ल और एक आपका ऑक्सी अम्ल।
चौथा हमने देखा था प्रबलता के आधार पर अम्लों के प्रकार, तो एक हमने देखा था प्रबल अम्ल और दूसरा हमने देखा था दुर्बल अम्ल। तो हमने क्या देखा, प्रबल अम्लों के प्रकार को समझा, फिर हमने अम्ल को भी समझा, फिर हमने क्या समझा था, फिर हमने ये भी समझा था कि ऐसे कई पदार्थ हैं जिसमें विभिन्न प्रकार के अम्ल हमें देखने को मिलते हैं और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई सा भी अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ से सवाल देखने को मिलेंगे। हमारा जो अगला टॉपिक है वो है एसिड रेन। इसको हम कल की कक्षा में करेंगे। आज के लिए इतना ही। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।